दोस्तों, ये James Clear की बुक Atomic Habits का Part-2 है, जिसका पार्ट फर्स्ट मैं डिस्कस कर चुका हूँ। उम्मीद करता हूँ अब तक आपको बुक बहुत पसंद आई है, आगे भी बहुत पसंद आएगी। शुरू करते हैं।
इस बुक में James Clear ने एक बड़ी कमाल की बात कही है, एक एग्जाम्पल देकर वो समझाते हैं कि ये प्रोसेसिंग क्या चीज़ होती है। प्रोसेसिंग के टाइम इंसान को क्यों पेशेंस रखना चाहिए। मान लो आप एक रूम में बैठे हो, एक कमरे में, आपके सामने टेबल पर एक आइस क्यूब रखी हुई है, बर्फ़ की एक छोटी सी क्यूब। अब उस वक्त कमरे का टेम्परेचर है 25 डिग्री सेल्सियस और उस वक्त वो टेम्परेचर बर्फ़ को पिघलने नहीं देगा इतनी आसानी से। अब बर्फ़ पर कंसंट्रेट करना, थोड़ा सा टेम्परेचर को बढ़ाते हैं, 26 डिग्री, 27 डिग्री, 28 डिग्री। वो आइस क्यूब अभी भी आपके सामने टेबल पर जैसे थी वैसे की वैसे पड़ी है। अब 29 डिग्री, 30 डिग्री और 31 डिग्री, अभी भी कुछ नहीं हुआ, वो आइस क्यूब वैसे की वैसे पड़ी है, लेकिन जैसे ही टेम्परेचर 32 डिग्री पर पहुंचा, बर्फ़ पिघलना शुरू हो गई। अब यही समझने वाली बात है कि टेम्परेचर में सिर्फ एक डिग्री के बदलाव से कोई ख़ास ना तो कोई मायने रखती है ये चीज़, ना कोई ख़ास फ़र्क पड़ता है, लेकिन अभी-अभी इस एक डिग्री के बदलाव ने एक बहुत बड़ा चेंज लाया है। तो ये जो ब्रेक थ्रू मूवमेंट जो होते हैं आपके प्रीवियस वर्क का रिजल्ट होते हैं। आपने पास्ट में जो काम किए हैं वही चीज़ आपके रिजल्ट को बिल्डअप करती है। कैंसर जो होता है, कैंसर 80% कैंसर की लाइफ ऐसी होती है कि ह्यूमन बॉडी में वो दिखाई नहीं देता, इंसान की बॉडी में दिखता नहीं, लेकिन जब सामने आता है तो सिर्फ और सिर्फ एक महीने में पूरी बॉडी को ख़त्म कर देता है। बैम्बू यानी बांस, चाइनीज़ बैम्बू, शुरू के 5 सालों में बड़ी मुश्किल से देखने को मिलता है, नहीं मिलता देखने को, पानी डालते रहते हैं, दिखता ही नहीं है, क्योंकि इस टाइम वो ज़मीन के अंदर रहकर अपनी जड़ें तैयार कर रहा होता है। लेकिन 5 साल बाद सिर्फ 6 हफ्तों में उसकी लंबाई पहुंचकर 90 फीट तक पहुंच जाती है। यानी उस बैम्बू को 6 हफ्ते में जो सक्सेस मिलने वाली है, 5 साल तक वो बैम्बू उस सक्सेस को संभालने के लिए अपनी जड़ें तैयार कर रहा था। इसी तरह हमारी डाली हुई छोटी-छोटी आदतें तब तक दिखाई नहीं देती जब तक इनसे कुछ हमको फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जब ये एक नए लेवल पर पहुंच जाती है तब इनसे या तो हमें बहुत प्रॉब्लम होती है या फिर बहुत बेनिफिट होता है। किसी भी नई हैबिट को डालने और उससे रिजल्ट पाने के बीच में एक बहुत बड़ी खाई होती है। उस खाई को पता है क्या बोलते हैं? डिसअपॉइंटमेंट, निराशा। निराशा बहुत होती है कि यार इतनी मेहनत कर रहे हैं, कुछ हो ही नहीं रहा, क्योंकि आप चाहते हो कि प्रोग्रेस आपकी आंखों के सामने दिखती रहे आपको, जबकि प्रोग्रेस होती है अंदर। बड़ा पेनफुल मोमेंट होता है जब रिजल्ट हफ्तों तक, महीनों तक दिखाई नहीं देता, लेकिन जब दिखता है तो सब कुछ बदल जाता है। तो आदतें बनाकर प्रोसेसिंग चलने दो, उसको रोको मत। लोग बहुत छोटे-छोटे टास्क बना करके, छोटी-छोटी आदतों को बना करके बीच में ड्रॉप कर देते हैं। जैसे सुबह-सुबह जॉगिंग की आदत डालकर उसे एक महीने तक कंटिन्यू रखकर उसको छोड़ देना, ये सोचकर कि एक महीने में कुछ खास चेंज तो दिखा ही नहीं, लेकिन हम करते रहें, लंबे टाइम तक करते रहें, तब जाके रिजल्ट दिखते हैं। अब लगातार काम करने के बावजूद सक्सेस ना मिलने की शिकायत करना उसी तरह हो गया जैसे आइस क्यूब के लिए टेम्परेचर 25 से 31 तक के चेंज के बारे में कंप्लेन करना, क्योंकि 25 से 31 डिग्री तक चेंज नहीं आया, इसका मतलब ये नहीं है कि वो 25 से 31 डिग्री सेल्सियस तक जो काम हुआ वो बेकार था और सिर्फ 32 डिग्री सेल्सियस ही काम का था। 25 से 31 डिग्री सेल्सियस तक आपकी प्रोसेसिंग चल रही थी और 31 से 32 तक जो रिजल्ट मिला वो आपकी सक्सेस थी। लोगों को बस 31 से 32 ही दिखता है, यार ये तो रातों रात सक्सेस हो गया, इसको तो रातों रात चीज़ें मिल गई। तो लोगों को सिर्फ चेंजेस और सक्सेस दिखाई देती है, उसके पीछे की प्रोसेसिंग सिर्फ आप देख सकते हो। आप ही जानते हो कि आपने आज जो सक्सेस मिली है उसके लिए पहले एक छोटी सी आदत बनाई थी और उस आदत पर लगातार बने रहे, उसे आधे में नहीं छोड़ा, तब जाकर आपको ये सक्सेस मिली है। टेक्टोनिक प्लेट्स जो होती है वो लाखों सालों तक एक दूसरे को धीरे धीरे ढकेलती है और एक दिन अचानक लाखों सालों में अचानक से एक बार में रिजल्ट आता है, अर्थक्वेक आता है। जब आपका कोई काम रिजल्ट नहीं देता तो आप एक पत्थर तोड़ने वाले को देखो, उसको पत्थर पर हथौड़ा मारते हुए देखो, वो पत्थर पर सैकड़ों बार हथौड़ा मारता है तब भी कोई असर नहीं होता, लेकिन फिर अचानक आखिरी चोट में वो पत्थर झटके से दो टुकड़ों में टूट जाता है। तो अब इसका मतलब ये तो नहीं है, हम ये तो नहीं कहेंगे कि आखिरी चोट से वो पत्थर टूटा है, बाकी की पहले वाली सारी चोटें बेकार थी, ऐसा नहीं होता। वो चोटें नहीं होती तो शायद पत्थर टूटता ही नहीं। उम्मीद करता हूँ राइटर जो बताने की कोशिश कर रहे हैं आपको समझ आ रहा होगा। बाकी का हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे।